Hello to everyone, this is Avid Academy Ranchi and we are going to talk about a very important topic. बहुत ही बड़ा एक कंसर्न का विषय ये है कि भारत में फॉरेनर्स आते हैं, क्यों आते हैं? भारत की खूबसूरती को देखने के लिए, भारत का कल्चर को एक्सपीरियंस करने के लिए, भारत का जो नेचुरल ब्यूटी है उसको देखने के लिए। स्पिरिचुअल टूरिज्म बढ़ते जा रहा है और उससे भी ज़्यादा फूड टूरिज्म बढ़ रहा है। लोगों को पसंद आ रहा है यहाँ का जो कुजीन है, इंडियन कुजीन है, उसको, उसका जो रियल टेस्ट है उसको वो एक्सपीरियंस करने के लिए भारत आ रहे हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये हो रहा है ना कि डाइवर्सिटी हमेशा अच्छी नहीं होती है, डाइवर्सिटी बुरी भी हो सकती है और वही और उसी प्रॉब्लम का शिकार हो रहे हैं जो फॉरेनर्स यहाँ आ रहे हैं। बहुत सारे ऐसे न्यूज़ आ रहे हैं जिसमें कि हमें देखने को मिल रहा है कि जापानीज वुमेन के साथ molestation हो रहा है और अभी जो न्यूज़ है वो Peruvian वुमेन के साथ है। बहुत सारे ऐसे वीडियो सरफेस होते हैं जिसमें कि जो फॉरेनर टूरिस्ट आते हैं उनको गालियां दी जा रही हैं, लेकिन बहुत सारे उसी समय ऐसे भी मोस्ट ऑफ the videos जो होते हैं वो ये भी दिखाते हैं कि किस तरह से हमारी हॉस्पिटैलिटी जो है वो बहुत ही बेटर है कोई भी कंट्री से। फॉर एग्जाम्पल इतने सारे वीडियोस हैं जिसमें कि वो खाना खाते हैं तो जो ऑनर होते हैं वो पैसे नहीं लेते हैं। इवन कोई भी एक स्ट्रेंजर होता है वो उन्हें घुमाता है, उन्हें सारे चीज़ों को ट्राई करवाता है और उनसे पैसे नहीं लेता है। लेकिन ऑफ कोर्स कुछ ऐसे कमीने होते हैं जिनके वजह से हमारे जो देश की छवि है वो धूमिल होती है और यहाँ पर उसी का कॉग्निजेंस लिया गया। Peruvian वुमेन के साथ जो हुआ उसके खिलाफ जो इंडियन मजिस्ट्रेट थे उन्होंने सजा सुनाया। उन्नीस साल के, you can see out here, Riyaz Ahmed को दो साल का रिगरस इम्प्रिजनमेंट दिया गया और पांच हजार रुपया का फाइन दिया गया। सो, ये जो था वो सबसे फास्टेस्ट ट्रायल भी देखा जा रहा है क्योंकि उसने क्या किया था, एक फॉरेन वुमेन को मोलेस्ट किया था। इससे डायरेक्ट आपके देश की छवि जो होती है वो खराब होती है। जब वो वीडियो साउथ अमेरिका में, पेरू में जब सरफेस होगा तो क्या वहां के लोग कभी इंडिया आएंगे? नहीं आएंगे। इसका मतलब यह है कि आप टार्निश कर रहे हो पूरे देश का एक इमेज को और इसी के वजह से ये इतना स्पीडी ट्रायल करने के बाद उसको रिगरस इम्प्रिजनमेंट दिया गया और ये शो किया गया कि नहीं, अगर तुम गलती करोगे तो तुम्हें क्या होगा, सजा मिलेगी। ओके, और UPSC पर्सपेक्टिव मेंस के लिए तो ये हो सकता है कि क्यों ऐसा हो रहा है और क्या स्टेप ऐसा लेंगे जिससे कि ये प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व कर सकें। इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे आज कि what could be the step जिससे कि हम लोग ये प्रॉब्लम को और ज़्यादा कम कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है वो है वर्ल्ड ज्योग्राफी से कि पेरू कहाँ लोकेटेड है। You can see out here, ये साउथ अमेरिका का मैप है। ब्राजील है, ब्राजील हमारा बहुत ही अच्छा मित्र देश है, ब्रिक्स में हम लोग दोनों क्या है, पार्टनर हैं। सो ब्राजील जो है यहाँ पर है और ब्राजील का जो बॉर्डर है वो पेरू के साथ लगता है। You can see out here, ये पेरू का कोस्ट लाइन है और पेरू बहुत ही सुंदर कंट्री है जिसके साथ हमारा एक टूरिस्ट रिलेशन भी है। बहुत इंडियंस भी पेरू जाया करते हैं। ये साउथ अमेरिका का एक कंट्री है। You can see out here इसका बॉर्डर लगता है बोलिविया से, बोलिविया और ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पर इक्वाडोर है और ये कोलंबिया है, ये ब्राजील है, this is Chile. Okay, ये जो पतला कंट्री आप देख रहे हैं वो चिली है। तो साउथ अमेरिका का जो मैप है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, पेरू कहाँ है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपको न्यूज़ समझ में आ गया होगा। एक पॉइंट में आपको प्रॉब्लम हो सकता है कि why it is written out that teen jailed for molesting Peruvian. ये टीन कैसे हुआ जब ये उन्नीस साल का एक लड़का था? तो ये तो एडल्ट होना चाहिए। तो ऑफ कोर्स बहुत सारे कंट्री में जो पॉइंट रहता है कि कौन टीनेजर होगा और कौन एडल्ट होगा, उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। Let me tell you, बहुत बार ऐसा कहा जाता है कि जो तेरह साल से उन्नीस साल के होते हैं उन्हें हम लोग टीनेजर्स कहेंगे, टीन कहेंगे, लेकिन तेरह से वो सत्रह भी हो सकते हैं और अठारह के बाद भारत में उन्हें एडल्ट में ही माना जाता है। उनके ऊपर वो सारे कानून लगेंगे जो कि एडल्ट के ऊपर लगते हैं। और यहाँ पर उसी का इस्तेमाल किया गया है और इसे दो साल का रिगरस इम्प्रिजनमेंट दिया गया है। I hope आपको पूरा पॉइंट समझ में आ गया होगा। नाउ हम लोग मूव कर रहे हैं कि इसको किस तरह से स्टॉप किया जा सकता है। पर पहले एक और वीडियो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये वीडियो इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इस वीडियो में एक इंडियन फैमिली बैठी हुई है और एक फॉरेनर बैठा हुआ है और वो फॉरेनर बस उसके बोलती है कि झुमके आपके अच्छे लग रहे हैं और वो जो इंडियन फैमिली होती है वो अपने झुमके निकाल करके उस फॉरेनर लेडी को दे देती है। ये शो करता है हमारा रिस्पेक्ट, हमारा जो इथॉस है, जो ट्रेडिशन है toward the foreigner. Just see this video. You can see out here, ये इंडियन वुमेन बैठी हुई हैं और यहाँ पर एक फॉरेनर वुमेन बैठी हुई हैं। ये दोनों ये रोने लगती हैं क्योंकि this Indian women gave her her earrings. Okay, so ये है हमारा ट्रेडिशन, ये है हमारा कल्चर। ऐसा नहीं है कि हर एक व्यक्ति जो यहाँ पर है वो मॉलेस्ट करने के लिए बैठा हुआ है। कुछ ऐसे लोग होते हैं वो हर एक समाज का एक हिस्सा होते हैं, लेकिन हमारा जो एक वृहद समाज है वो वसुधैव कुटुंबकम को मानता है और उसी को फॉलो करता है। Now moving toward की इस तरह के प्रॉब्लम को किस तरह से हम लोग सॉल्व करेंगे, ये कुछ पॉइंट्स मैंने लिखा है, उसी को थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। You can see out here strengthening law enforcement, जो भी हमारा कानून व्यवस्था है उसको और हम लोग बेहतर कर सकते हैं। हमारे जो पुलिस पर्सनल हैं उनको और ज़्यादा अच्छी तरह से ट्रेन किया जा सकता है और खासकर ऐसे टूरिस्ट प्लेसेस पर जहां उनकी ज़रूरत है। फॉर एग्जांपल जयपुर जैसा रीजन हो गया, दिल्ली जैसा रीजन हो गया, या फिर हमारे हिमालयन स्टेट जो है वो रीजन हो गया, वहाँ पर हमें अपने लॉ इन्फोर्समेंट को और ज़्यादा बेहतर करना पड़ेगा, हमारे पुलिस पर्सनल को और अच्छी तरह से ट्रेन करना पड़ेगा।
तो सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट जो मुझे लगता है वो है पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन। पब्लिक को पता होना चाहिए कि कितना इंपॉर्टेंट ये फॉरेनर्स हैं। ये जब बाहर से यहाँ पर आते हैं तो हमारे लिए डॉलर्स लेके आते हैं, हमारा एक इकोनॉमी को बूस्ट देते हैं। कुछ तो ऐसे कंट्री हैं वर्ल्ड में जो कि पूरी तरह से फॉरेन टूरिस्ट के ऊपर डिपेंड करते हैं, जिनकी अर्थव्यवस्था पूरी तरह से फॉरेनर्स के ऊपर डिपेंड करती है। तो हमें एक कैंपेन चलाना होगा, पब्लिक को अवेयर करना पड़ेगा कि कितना इंपॉर्टेंट है फॉरेनर्स का इंडिया विजिट करना। थर्ड है सपोर्ट फॉर विक्टिम, जिनके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है, जो हमारा पुलिस है, जो हमारा लॉ इन्फोर्समेंट है, उसको तुरंत से तुरंत सपोर्ट करना होगा इन विक्टिम्स को। और ऐसा बहुत जगह किया भी जा रहा है। जैसे कि मैं एक वीडियो देख रहा था कि एक फॉरेनर जयपुर जाता है, वहाँ पर एक फोर्ट की वो चढ़ाई चढ़ते रहता है, तो कुछ मनचले आकर के उसे गलत इशारे करते हैं। कुछ दिन बाद ही इस ये जब वीडियो पोस्ट करता है, उसके बाद फिर वो जेल जाता है, वहाँ पर उसकी बहुत ही अच्छी तरह से खातिरदारी होती है और विक्टिम को भी ये सुनिश्चित किया जाता है कि आप सेफ हो कि नहीं, आपको अगर कोई प्रॉब्लम है तो इसको और ज़्यादा एक्सक्लेट किया जाएगा और ये जो आप फॉरेनर के साथ कर रहे हैं उसका पूरी तरह से भरपाई किया जाएगा। ना ये पॉइंट को थोड़ा समझते हैं एडुकेशन एंड कल्चरल एक्सचेंज को। देखो, बाहर से जो लोग आ रहे हैं ना, उन्हें थोड़ी जानकारी भारत का कल्चर के बारे में भी होना चाहिए। ये ऐसा नहीं है कि वो मंदिर जा रहे हैं और मंदिर में मैं देख रहा था एक आ, बहुत ही बड़ा शेफ है यूके का, आ, उसका नाम है गॉर्डन रैमसी। वो विजिट करता है सदगुरु के टेम्पल में और क्या करता है, शिव जी के ऊपर चढ़ के बैठ जाता है। It simply means that he has no idea, उसको कल्चर के बारे में कुछ नहीं पता है, हमारे ट्रेडिशन के बारे में कुछ नहीं पता है। वो तो सदगुरु के आश्रम में ऐसा कर रहा है तो वो बच गया। मान लो कि अगर वो कोई इंडियन टेम्पल में घुस करके शिव जी के ऊपर चढ़ जा रहा है तो क्या होगा? मार तो वो अलग से खाएगा, पता ना जिंदा बचेगा कि नहीं, दैट इज डिफरेंट थिंग. पर ऐसा इसलिए होगा क्योंकि वो क्या कर रहा है उसको कुछ जानकारी ही नहीं है। इन दैट केस मैं ये सुझाव दे रहा हूं कि जो भी आ रहा है उसको थोड़ा सा बेसिक नॉलेज भारत के बारे में होना चाहिए। ऐसा ऑब्लिवियन बन करके वो नहीं आ सकते हैं because the culture is different. And lastly, ये जो collaboration with embassies and consulate है वो क्या करते हैं, कर सकते हैं कल्चरल एक्सचेंज के प्रोग्राम्स कर सकते हैं, जिससे कि ये दोनों देश के बीच में जो कल्चर एक्सचेंज है वो हो सकता है, एक दोनों, ये दोनों देश एक दूसरे देश को समझ सकते हैं। सो, ये सारे कुछ ऐसे स्टेप थे जिसको लेने के बाद फिर फॉरेनर्स का भारत में आना और ज़्यादा सेफ हो सकता है और ज़्यादा बेहतर हो सकता है। Now these are few step जिसका हम लोग यूज कर सकते हैं और फॉरेनर्स को भारत देश में सुरक्षित रख सकते हैं। आई होप आपको ये पूरा वीडियो समझ में आया होगा। कुछ ऐसे पॉइंट हैं जो कि आपको लगता है और एडअप होना चाहिए तो please write down in the comment section. That's it for this video. Thank you.